आप देख रहे हैं बीयार्जीन्यूस कल कर्वाचौत का परवथा स्रसल उत्तर भारत में कर्वाचौत को काफी धामधूम से मनाया जाता है करवाचौत के व्रत के तहर पत्मियां अपने पती की लंबी उम्र की कामना के साथ व्रत रखती है और फिर रात को चांद देखकर पत्मियां ये व्रत खोलती है व्रद्रा शहर में भी कल करवाचौत के परवकों धाम धूम से मनाया गया तरसल बीते 22 सालों से वड़दर शहर में महराजा साइजीराव उनिवर्सिटी के सैनेट सदस्य दिनेश यादव के घर पारमपारिक तोर पर करवाचौत का वरत मनाया जाता है उसी के चलते कल भी करवाचौत के वरत के चलते दिनेश यादव के घर पर आयोजन किया गया था और उपस्थित सभी पत्नियों की और से पारमपारिक वस्त्रों में सज्ज होकर करवाचौत की पूजा की गई और फिर अपने पती का जहरा और जान्द देखकार महिलाओं ने अपना ब्रत खोला बालकोना दिर्गाईू माटे तथा परिवारनी सुक्सांती माटे राखे जे और ये निराजल उपस करे जे सवार्थी ये पाणी भी नती पीता और राते चंद्रमानी साथे येमना पतीनु मडू जूईने और ये पाणी पीवडाईने पछे अमना ब्रत पूर्णा हुती थाएचे अने सवार्थी आमें कई खादा पीदा वगर आपपास राखे अने सांजे आमें आमा चंदा मामाने जुई अने अमारा पतीनु मूई जूई पछी आमें लोको आपपास तोड़िये छे अने मारा हस्बन ना या नथी तो मैं वीडियो कॉल करी ने मारो अपवास तोड़ियो आने मैं पची पाने पीतू तो एक बहुत सारो अनुभव छे हमारा माटे अने हमें भेगा थाइने करे चे तो बहुत मजा आवे सद उपियोग तो थयो छे पना टेक्नलोजी आजकल नी बहुत उपियोग मा आवे छे किमके अमने वह इच्छी है चे कि अमारा हस्बेंट जया होए पन एक जो के जो बी कामनाली धेलो को या ना थी तो पन अमें इमने जोईने अपपास तोड़ि सके छे तो ए रिते ए टेक अथे तेरीस वरस्ति वर अपपास करूशुू आव रत मा एक शवार्ति तमारे पानी वानी कसो पीवानू नहीं आखो दियोज भुख्या तरसा रेवानू सान्जे पछि आमें वारता मा ची ए गणपतिनी गणेशनी वारता माची ने पछि आमें चंद्र उदेनी राज चंद्र उधय था एटले पछी एने पुजा करीने आने पछी पहला ने चाइनी माँ चंद्र जोईने पछी बरनू मोडू जोईने आने बरना हाथी पाणी पीने अमारो अपपास पूरू करी थोड़ू एवु लागे चे सवारे पन पाणी वगर होई चे एटले एवु फील थाये चे पन डेली रूटीन प्रमाणे चे थोड़ू अगरू लागे पन वर माटे अने थोड़ू प्रेम माटे वदू थाये तो करीले वानू अने वरसमा एक फकत आउवु करवानू होई अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आज ही बियारजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बियारजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें